रजा एकेडमी भिवंडी के अध्यक्ष शकील रजा को धमकी दिने वाला गिरफतार हज़त मोहिन्मिया ने शकील रजा का हाल चाल जाने और कारेवाही के लिए पुलिस को धन्यवाद दिया दो दिन पहले शकील रजा सहब को वाटसेप पर मेसेज करके जान से मारने की धमकी दी गई थी शिकायद पुलिस में दर्ज कराई गई थी जैसे ही यह खबर फैली भिवंडी और भारत के अधिकांश हिस्सों से लोगों ने फोन किया और शकील रजा का हाल चाल पूछा इस संबंध में पूरे भारत के चीप हज़रत सायद मोहिन मिया शाम को मोहमद शकील रजा साहिब के कारियाले आये उनका हाल चाल पूछा और उनके लिए दुआ की पुलिस विभाग में धमकी देने वाले के खिलाफ तक काल कारेवाही करते हुए आरोपी को गिरफतार कर हजरत मोहिन मिया साहिब की ब्ला ने उनकी प्रशंसा करते हुए भिवन्डी के डी सीपी यूगिश चोहान को फोन करके पूरे पुलिस मेहकमे को धन्यवाद दिया और सरकार से मांग की कि दोशियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए भिवन्डी सेता जान सारी की रिपोर आज भिवन्डी आने का दो मकसद था एक तो बुखारी मौल जो तामीर हुआ है उसका इफ्तिता था वहां दूआ करने के बाद शोशल मेडिया के जरीए मालू हुआ कि शकील रजा जो रजा एकेडमी के यहां के जिम्मेदान भिवन्डी के इनको धंकी वरा मैसे जाया थ तो उस तालुक से फिर इनके दफ्तर आना हुआ और प्रशासन से बात की गई कि वो शरंगेज अगरात जिनों ने इस तरीके की रहे जिम्मेदानाना हरकत की है उन पर कड़ी से कड़ी कारवाई हुआ हुआ ज¿ज़रता जो पूरे हिंदुस्तान में 저ुरान अपक का तौरिम ह किया जारा है मुस्सामानों को निशाना बनायी जारा है उस को लेकर रज़ा इकेडमी किस तरीक से काम करके है रड़़ाये मैदाने अमल में है वसीम रजवी की खवास्त के खिलाफ सबसे पहले अगर को ई म पुलिस को हम शुकुरी आदा करते हैं, खुद बराहे रास्त हमने डीसीपी साफ से बात की, और भिवन्डी पुलिस ने जिस तरीके से शरपसंदों पर कारवाई की है, और वो कारवाई जारी है, यकीन इंशाललाँ चंद दिनों में इस तरीके की खुराफात जिसने की है, पुलिस की शिकंजे में होगा. पुलिस ने जिस तरीके साफ से बात की है, तो हमने भी तकरीर उनका शुकुरी आदा किया, यानि भीन्डी डीसीपी, एस्टीपी साहब, सिनिया साहब, और खास तर पर अपना आयो, शरयत पवार, यानि लोगों ने इतना शांदार तरीके से इतना दिल बे लेके काम किया कि वाकई इनका शुकुरी आदा करना का बनता है, तो हम सब प्रजा अकेडमी वाले या जितनी यहां मवजूद है, हम सब उनका तहजिल से शुकुरी आदा करते हैं, पुले डिपार्टमें इनका, और खास तर पहरत का, पज़रु आरो, अपने पुलिस इस्टेटमन में क क्या दिया, मतलब उसे भी आपकी जाती दुश्मनी या किस लिए, क्या हो जाते हैं, नहीं हो तुम मैंना उसको जानता हो नो में को जानता है, मैंने पहली दफ़र देखा जब पुलिस ने इसको सामना कर वाया तो, अब वो जो किसी आओ का नाम बता रहा है, यह जो किसी अब जिसका नाम बता रहा है, पुलिस उसको भी लेगा आई, वो किसी आओ का नाम बता रहा है, तो अब दुश्मनी के लोगों का ही नाम, अब तक तो भी हमडी के लोगों का ही नाम आया है